Hello everyone, welcome to OOkul. तो आज UPSC की तरफ से civil services 2021 एग्ज़ाम को लेकर एक बहुत बड़ा जो अनाउंसमेंट है वो किया गया है और काफ़ी अवेटेड अनाउंसमेंट था और एक तरीके से कह सकते हैं कि एक्सपेक्टेड भी था। जिस तरीके से कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं तो इस तरीके को लेकर काफ़ी समय से प्रीलिम्स, मतलब जो प्रीलिम्स के या एग्ज़ाम के हम कह सकते हैं civil services 2021 के जो एस्पिरेंट्स थे उनके माइंड में ये चीज़ थी कि क्या जो इस बार का एग्ज़ाम है वो 27 जून को, जो 27 जून 2021 को शेड्यूल्ड था, वो उस दिन होगा या नहीं होगा। क्योंकि कुछ एग्ज़ाम्स ऐसे थे जैसे कि पिछली बार आपको पता है कि मतलब जो अभी UPSC civil services 2020 था उसके कुछ इंटरव्यूज़ वगैरह होने थे, अप्रैल एंड से लेकर जून के 15 तक 18 तारीख तक चलने वाले थे। UPSC ने उनको पहले ही जो है वो पोस्टपोन कर दिया और बाकी कुछ एग्ज़ाम्स और भी थे जिसकी नोटिफिकेशन भी UPSC अभी 5 तारीख को, 5 मई को जारी करने वाला था, तो UPSC ने वो भी फिलहाल के लिए जो है पोस्टपोन करे हुए हैं, डिफर करे हुए हैं। तो उसी को लेकर लोगों के मन में ये डाउट था या ये आप कह सकते हैं कि आशंका थी कि उस एग्ज़ाम का जो 27 जून को होने वाला है उस एग्ज़ाम का क्या होगा। तो आज तारीख 13 मई के दिन UPSC ने ये चीज़ जो है वो बिल्कुल क्लियर कर दी है इस एग्ज़ाम को लेकर कि इस एग्ज़ाम की जो डेट है उसको क्या कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये आ चुका है कि डेट जो है वो आगे बढ़ा दी गई है और यहाँ पर आप बिल्कुल साफ साफ तरीके से देख सकते हैं कि UPSC ने जो लिखा हुआ है कि 27 जून को जो एग्ज़ाम होने वाला था, 27 जून को जो एग्ज़ाम होने वाला था उसको क्या किया गया है, due to novel corona virus की वजह से एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया गया है और अब ये एग्ज़ाम जो है 10 अक्टूबर को होगा। ठीक है, साफ साफ UPSC ने आपको ये बताया है कि 10 अक्टूबर के दिन ये एग्ज़ाम होगा। तो अब आपको यहाँ पर ये लगेगा कि इस तरीके का वीडियो हमने पिछली बार भी बनाया था और पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, इस बार भी ऐसा ही हुआ है, इसमें नया क्या है? इस बार नया थोड़ा सा मैं आपको एक चीज़ बताऊं जो मुझे लग रही है, वो नया ये है, अगर आप पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं या अगर आप पिछली बार के पैटर्न से इसको कंपेयर करें तो पिछली बार ऐसा नहीं हुआ था। पिछली बार एक बार में जो है वो डेट अनाउंस नहीं की गई थी। जो जून में एग्जाम होने वाला था उसके बाद फिर आपको बोला गया कि अभी जो है स्थिति का जायजा लिया जाएगा, हालात देखे जाएंगे, फिर आगे आने वाले एक दो बार उसके बाद फिर इस तरीके की नोटिफिकेशन वगैरह आई थी और उसके बाद जाके जो है काफ़ी समय के बाद ये जो डेट पिछली बार की दी गई थी 4 अक्टूबर 2020 जो एग्जाम हुआ था उसकी डेट दी गई थी। लेकिन इस बार एक बड़ा जो अच्छा काम UPSC ने किया है वो यही है कि एक ही बार में इस एग्ज़ाम की जो डेट है वो आप लोगों को बता दी है कि 4 अक्टूबर है। तो अब आपके पास आप समझिए कि जुलाई, अगस्त और सितंबर पूरे 3 महीने हैं, ठीक है ना, पूरे 3 महीने हैं आप लोगों के पास। आप अपनी जो स्ट्रेटेजी है उसको थोड़ा सा उसी तरीके से मतलब बना सकते हैं आगे आने वाले समय के लिए। और इस 3 महीनों का जो आपको एक्स्ट्रा एक टाइम मिल रहा है उसको आप फिर से एक वरदान के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं और एग्ज़ाम के लिए अपने को और बेहतर तरीके से प्रिपेयर रख सकते हैं। अब यहाँ पर यह सवाल आता है कि ये चीज़ें तो जो है ठीक है, कॉमन है, ये तो हमें कहीं से भी वीडियो से या कहीं और से पता लगी जाएंगी, है ना। आजकल इतने सारे टेलीग्राम के या सोशल मीडिया के ग्रुप्स हैं, चैनल्स हैं, तो वहाँ पर इस तरीके की तमाम चीज़ें तो आ ही जाएंगी। अब यहाँ पर मेरा एक मकसद ये है कि आप लोगों को ये डेट बताना तो मकसद है ही है, इसके अलावा हम आप लोगों के लिए और क्या कर रहे हैं या और क्या कर सकते हैं इन आगे आने वाले तीन महीनों के लिए, ठीक है ना, या जो आगे टाइम बढ़ रहा है उसके लिए क्या कर सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक चीज़ बताना चाहूँगा। तो सवाल यही होता है कि what next. अब इसके लिए नेक्स्ट ये है कि एक्सटेंडेड पीरियड में जो पिछली बार एक्सटेंड हुआ था, हमने वहां पर भी एक वीडियो बनाया था और यहां पर भी हमने एक वीडियो जो है वो बनाया हुआ है। हालांकि वीडियो वही पुराना वीडियो है, लेकिन वो इस तरीके का जनरलाइज्ड वीडियो है कि बिल्कुल सेम परिस्थिति इस बार भी आ रही है। पिछली बार भी जो है वो लगभग टाइम आपको इतना ही मिल रहा था, इस बार भी टाइम आपको जो है लगभग उतना ही मिल रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पर अलग अलग स्टूडेंट्स, यानी कि किस कैटेगरी में आप फॉल करते हैं, आपने अभी तक कितनी पढ़ाई करी हुई है, आप अपनी पढ़ाई के किस स्टेज में हैं, उस हिसाब से जो है उस हिसाब से जो है एक बिल्कुल स्ट्रेटेजी का वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके थ्रू जाके आप अपने आगे आने वाले जो तीन महीनों का समय है उस पर अपने आप को फोकस रख सकते हैं और अपने जो तैयारी है उसको बिल्कुल एक स्ट्रीमलाइन या चैनलाइज करके आगे आने वाले समय में भी तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए इस तरीके का जब भी डिले वगैरह होते हैं तो कुछ लोग तो ऐसे होंगे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको काफ़ी खुशी होगी, क्योंकि हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हो जिनकी 50 परसेंट साठ परसेंट तैयारी हो या 70 परसेंट तैयारी हो, हो सकता है उनका लास्ट अटेम्प्ट ये हो, तो उनको डर लग रही थी और उनको इस आगे आने वाले समय में या फिर ये जो समय बढ़ गया है इसमें उनको ये भी लगेगा कि ये बहुत अच्छा हो गया कि हम अपना जो बचा हुआ सिलेबस है वो कंप्लीट कर सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो बिल्कुल मतलब कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि एग्जाम आने आने के समय तक उनकी तैयारी लगभग लगभग पूरी हो जाती है। अब उनको ये लगता है कि अब एग्जाम हो जाना चाहिए, एग्जाम हो जाना चाहिए, अब हमने अपने माइंड में जितनी सारी चीज़ें पढ़ी हैं, जितनी सारी चीज़ें याद करी हैं, हमारी मेमोरी में उसको ए, हर डेली बेसिस पे कैरी करना जो है वो आसान नहीं होता है। तो ऐसे समय में आप लोगों को करना क्या है, हर तरीके के स्टूडेंट को आपने जितना परसेंट सिलेबस कवर किया है, 10 परसेंट किया है, 20 परसेंट किया है, 50 किया है, 90 परसेंट सिलेबस आप लोगों ने कवर किया है, प्रीलिम्स का कर लिया है, मेंस का कर लिया है, तो उसके हिसाब से आप जो है यहाँ पर अपनी स्ट्रेटेजी इस वीडियो के थ्रू थोड़ा सा देख सकते हैं, थोड़ा सा हेल्प कर सकते हैं। हमारी तरफ से एक ये छोटा सा प्रयास आप लोगों के लिए किया गया है। तो इस वीडियो को आप देखिएगा ज़रूर, ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि आज तो वैसे भी अब हो सकता है कि कुछ लोगों के मन में थोड़ा सा जिसको कहते हैं कि उथल पुथल हो रही होगी कि अब आगे आने वाले समय में हम लोग क्या करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग थोड़ा सा देख सकते हैं और कुछ आइडिया आपको यहाँ से जरूर मिलेगा। तो I hope ये चीज़ें बिल्कुल आप लोगों को क्लियर है। मैं फिर से आप लोगों को एक बार बता दूं कि एग्जाम जो है वो आप लोगों का पोस्टपोन्ड हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 अक्टूबर को अभी एग्जाम होगा, तो लगभग 3 महीने से ज़्यादा का समय आप लोगों के पास है। तो इसलिए स्ट्रेटेजी आप लोग अपने आगे की बिल्कुल बनाइए और उस स्ट्रेटेजी को बनाने में हम आप लोगों का यहाँ पर थोड़ा सा सपोर्ट इस वीडियो के थ्रू भी कर रहे हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी OOkul के जितने भी कोर्सेज हैं उन कोर्सेज को अगर आप रेफर करना चाहते हैं, कुछ कोर्सेज एनसीईआरटी के बहुत बढ़िया कोर्सेज हैं हमारे, जिनके थ्रू आप लोग क्विकली जो है वो चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं। लक्ष्मीकांत का हमारे पास पूरा जो पॉलिटी है उसका पूरा कोर्स है, हमारे पास जो शंकर ias एनवायरनमेंट बुक है उसका पूरा कोर्स है, जिसको आप लोग बहुत क्विकली जो है हमारे कोर्सेज के थ्रू जाके रिवाइज कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको यहां पर बता दूं कि हमारे पास एम लक्ष्मीकांत जो पॉलिटी है, एम लक्ष्मीकांत जिसको पॉलिटी की बाइबल बुक माना जाता है, उसका हमारे पास पूरा का पूरा फुल कोर्स अवेलेबल है। ठीक है ना, फुल कोर्स अवेलेबल है। उस कोर्स में जाके आप लोग जो है वो पढ़ सकते हैं, पूरा कोर्स अवेलेबल है। उसी के साथ अगर मैं बात करूं कि शंकर ias, शंकर ias की जो एनवायरनमेंट की बुक है, शंकर ias एनवायरनमेंट की जो बुक है उसका भी फुल कोर्स हमारे पास अवेलेबल है, है ना। बाकी हमारे पास मल्टीपल एनसीईआरटी के कोर्सेज अवेलेबल है। एनसीईआरटी स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो ज्योग्राफी के एनसीईआरटी के हमारे पास बहुत सारे कोर्सेज हैं, वो आप जाके नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, उसके थ्रू आप पढ़ सकते हैं। हमारे पास स्पेक्ट्रम की जो बुक है, मॉडर्न हिस्ट्री की जो स्पेक्ट्रम बुक है, उसका पूरा का पूरा कोर्स जो है वो अवेलेबल है। तो ये सारे कोर्सेज आपको हमारी जो वेबसाइट है that is OOkul dot C O उस पर मिल जाएंगे। और सबसे बड़ा फायदा इन कोर्सेज का यह है कि वहां पर आपको चैप्टर वाइज पीडीएफ में नोट्स भी मिल जाएंगे और बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स में ये कोर्स आप लोगों के लिए प्रोवाइड करे जा रहे हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि इन कोर्सेज के थ्रू आप लोग क्विकली अपनी जो तैयारी है, जो तैयारी चल रही है उसको आप चाहते हैं कि 10 दिन में आप लक्ष्मीकांत को रिवाइज कर लें, 10 दिन में आप शंकर ias रिवाइज कर लें, 10 दिन में आप स्पेक्ट्रम रिवाइज कर लें, तो बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। करना क्या है कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सारे के सारे कोर्सेज के लिंक आपको दिए हुए हैं, उस पर जाके आप चीजों को पढ़ सकते हैं और उनके थ्रू रिवाइज कर सकते हैं। एनसीईआरटी जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ एनसीईआरटीज है, चारों एनसीईआरटी ज्योग्राफी की हम लोगों ने कवर की हुई है, बहुत ही डिटेल तरीके से कवर की है। और एक कोर्स अभी हमारा इकोनॉमी का जो फुल कोर्स है वो भी हमारा कंटिन्यूएशन में चल रहा है, उसके भी 90 प्लस वीडियोस हम लोग कवर कर चुके हैं। और ये कोर्सेज, कोर्स जो है वो भी आगे आने वाले 10 दिन, 15 दिन या मैक्सिमम एक महीने में आप लोगों के लिए कवर हो जाएगा। तो अगर आप इकोनॉमी को भी यहाँ से कवर करना चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू आप वो भी कर सकते हैं। तो एक बार OOkul dot co की जो वेबसाइट है उस पर जरूर आप लोग विजिट कीजिएगा और हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसको आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहां पर इस तरीके के जो कोर्सेज हैं वो काफी सारे कोर्सेज आप लोगों को फ्री में भी अवेलेबल मिल जाएंगे। जैसे शंकर ias का कोर्स है वो आप वहां पर भी देख सकते हैं, लक्ष्मीकांत आपको वहां पर कुछ कुछ वीडियोस आपको जरूर वहां पर देखने को मिल जाएंगे, जिससे आपको एक हमारे जो कंटेंट है उसका जो क्वालिटी है, हमारा जो एक पढ़ाने का तरीका है उसके बारे में आप लोगों को वहां से पता लग जाएगा। तो उसके लिए आप लोग जरूर विजिट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो OOkul GS UPSC discussion forum, यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और इसके थ्रू जो भी अपने डाउट्स क्वेरीज वगैरह है वो आप हमसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। इसके थ्रू भी आप हमारे से जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी होती है या अपनी कोई भी बात आप हम तक कहना चाहते हैं तो आप हमारी जो ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, इस पर भी आप हमसे अपनी बात कह सकते हैं, या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी अगर आप हमें सर्च करेंगे that is Facebook, Telegram, Twitter, LinkedIn, इन सब के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। और अपनी जो भी बात है इन कोर्सेज के बारे में अगर आपको कोई भी और जानकारी की जरूरत है तो आपको वहां पर जो है मिल जाएगी। अदरवाइज अगर आप फुल कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए, हमारा यूट्यूब चैनल विजिट कीजिए, वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो है इन कोर्सेज के बारे में मिल जाएगी। और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरीके की अगर कोई भी और इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए आती है या कोई भी और नए कोर्सेज जो है वो आप लोगों के लिए आते हैं तो वो इंफॉर्मेशन आप लोगों को बिल्कुल हमारी तरफ से दी जाएगी। तो बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई कीजिए। आगे आने वाले 3 महीने आप लोगों को UPSC की तरफ से और दिए जा रहे हैं। इसको एक प्लस पॉइंट समझिए, नेगेटिव पॉइंट बिल्कुल भी मत समझिए। काफी ज्यादा अच्छा आप लोगों का इससे हो सकता है। तो तैयारी अपनी जारी रखिए और हमारा अगर जितना भी सपोर्ट हो सकता है हम आप लोगों के लिए करने को बिल्कुल तैयार हैं। तो चलिए मिलेंगे और किसी ऐसे ही वीडियो में, तब तक हमारे प्लेटफॉर्म के साथ, हमारे कोर्सेज के साथ अपनी तैयारी को, अपनी पढ़ाई को बिल्कुल जोर शोर से जारी रखिएगा। Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।